डियर व्यूअर्स, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान और आप देख रहे हैं मेरा channel MLT Hub with kamran। कैसे हैं डियर व्यूअर्स, उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो का जो हमारा टॉपिक है वो है enterobiasis। वक्त ज़ाया नहीं करते, शुरू करते हैं अपना टॉपिक। सबसे पहले हम बात करते हैं कि enterobiasis क्या है। ये एक पैरासिटिक इन्फेक्शन है और इस इन्फेक्शन को pinworm इन्फेक्शन भी कहा जाता है। दरअसल में ये एक ऐसा इन्फेक्शन है जो कि ज़्यादातर बच्चों में पाया जाता है। अगर हम बात करें कि enterobiasis इन्फेक्शन किस वजह से होता है तो एक पैरासाइट है जिसे कहा जाता है Enterobius vermicularis, तो इसकी वजह से होता है। इस पैरासाइट को राउंड वॉर्म भी कहा जाता है और इसको थ्रेड वॉर्म भी कहा जाता है। इसकी दो शक्लें होती हैं। पहली शक्ल जो है वो ओवा या एग कहलाती है, जो कि आप पिक्चर में देख सकते हैं, और ये इन्फेक्टिव फॉर्म होती है। दूसरी शक्ल लार्वा या वॉर्म कहलाती है, जिसमें मेल और फीमेल दोनों फॉर्म होते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो पहला फॉर्म है ये मेल लार्वा है और ये साइज़ में छोटा होता है, और ये जो दूसरी पिक्चर है इसमें आप देख सकते हैं ये फीमेल लार्वा है और इसका साइज़ मेल लार्वा से बड़ा होता है। बात करते हैं Enterobius vermicularis के लाइफ साइकिल पर कि कैसे ये इंसानों के जिस्म के अंदर दाखिल होता है। तो सबसे पहले अगर हाथों की सफाई ठीक तरह से न की जाए तो इसका जो एक फॉर्म होता है वो हाथों की वजह से छोटी आंत में मुंह के रास्ते से चला जाता है। छोटी आंत में पहुंचने के बाद ये अंडे फट जाते हैं और इससे फिर मेल और फीमेल जो लार्वा है वो निकलते हैं। वो छोटी आंत में मैच्योर होते हैं और फिर चले जाते हैं बड़ी आंत में। बड़ी आंत में मौजूद जो फीमेल लार्वा होती है तो वो ख़ुद को पहुंचा देती है पीछे की शर्मगाह तक और वहाँ पर ढेर सारे अंडे वो देती है। वो अंडे फिर मरीज़ के पीछे की शर्मगाह में मौजूद होते हैं। मरीज़ जहाँ पर सोता है उस बेडशीट पर मौजूद होते हैं या जो मरीज़ के कपड़े हैं उस पर मौजूद होते हैं। अगर ये मरीज़ दोबारा से अपने पीछे की शर्मगाह को खुजाता है तो दोबारा से ऐसे इन्फेक्शन हो सकता है, या कोई और अगर आता है और इसके बेडशीट पर सो, सोता है तो ये एक फॉर्म उसके हाथों पर लगकर उसको वो ट्रांसफ़र हो सकते हैं। अभी हम बात करते हैं Enterobius vermicularis के अलामात की। तो इसमें जो सबसे बड़ी अलामत होती है वो ये कि जो मरीज़ है उसके पीछे की शर्मगाह में बहुत शदीद ख़ारिश होती है और ख़ासकर रात के वक्त पर जब वो सोता है। बाज़ औक़ात मरीज़ अपने पीछे की शर्मगाह को इतना खुजाता है कि उसकी वजह से ज़ख़म पड़ जाते हैं और उस ज़ख़म की वजह से सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन मरीज़ को हो सकता है। इसके अलावा मरीज़ को भूख नहीं लगती, मरीज़ में चिड़चिड़ापन आ जाता है, मरीज़ को नींद ठीक तरह से नहीं आती और मरीज़ जब स्टूल पास करता है तो बाज़ औक़ात उसमें pinworm होते हैं। यहाँ पर एक चीज़ आपने नोट करनी है कि अगर enterobiasis का इलाज वक्त पर ना किया जाए और उसे ऐसे छोड़ दिया जाए तो मरीज़ को अपेंडिसाइटिस भी हो सकता है, मरीज़ की आंतें भी बंद हो सकती हैं और मरीज़ की जो आंतें हैं वो फट भी सकती हैं। बात करते हैं Enterobius vermicularis की तशख़ीस पर। तो लेबॉर्ट्री में इसके लिए दो टेस्ट किए जाते हैं। एक टेस्ट बहुत मशहूर है जिसे स्कॉच टेप टेस्ट कहा जाता है।
इसमें मरीज़ का जो पीछे की शर्मगाह है उस पर सेलुलोज की स्कॉच टेप लगाई जाती है और फिर उसे स्लाइड पर रखा जाता है और फिर उसकी माइक्रोस्कोपी की जाती है सुबह सवेरे। इसके अलावा स्टूल रूटीन एग्जामिनेशन किया जाता है। अगर इलाज की हम बात करें तो इसके इलाज के लिए दो दवाइयाँ बहुत ज़्यादा आम तौर पर अवेलेबल हैं। पहले दवाई का नाम है अल्बेंडाजोल और दूसरे का नाम है मेबेंडाजोल। इन दोनों में से अगर मरीज़ कोई भी इस्तेमाल करे तो वो ठीक हो सकता है। बहुत ज़्यादा शुक्रिया MLT Hub with kamran देखने के लिए। उम्मीद है ये लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, हमारे channel MLT Hub with kamran को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।